Very good evening dear students, welcome to Adda247। This is your mentor Saurav Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आप सभी की प्रिपरेशन ज़बरदस्त चल रही है। rrb po Clerk के लिए हर दिन हर शाम हम लोग मिल रहे होते हैं, अ, शाम 7 बजे, और reasoning के कुछ बेहतरीन सवालों पे चर्चा कर रहे होते हैं। और ये बेहतरीन सवाल जो होते हैं अलग-अलग चैप्टर्स के हुआ कर रहे हैं आजकल, क्योंकि हम लोग टॉपिक वाइज डिस्कशन कर रहे हैं। नोटिफिकेशन के बाद हमने सबसे पहले शुरुआत किया था प्रीवियस ईयर पेपर्स से, उसमें, उसमें हमने आपको एक दिन rrb po का प्रीवियस पेपर दिखाया, एक दिन rrb clerk का पेपर डिस्कस किया। उसके बाद हम वापस से टॉपिक वाइज पे जुड़ चुके हैं और आने वाले दिनों में हम जैसे कि इस वीकेंड से, मतलब इस वीकेंड पे, मतलब वीकेंड से पहले ही फ्राइडे और सैटरडे में हम पजल हाइस्ट आपके सामने लेके आने वाले हैं। मतलब puzzle heist specifically for mains examination, मतलब 4 दिन प्रीलिम्स, 2 दिन मेंस, 4 दिन प्रीलिम्स, 2 दिन मेंस, मतलब 7 पी एम, 8 पी एम इस स्लॉट को बिल्कुल कंट्रोल एस कर लीजिए दिमाग में, एकदम सेट कर लीजिए कि इस वक्त में लगातार बने रहना है, अपनी तैयारी को पॉलिश करने के लिए लगातार बने रहना है इस वक्त में। इस वक्त में कुछ भी दुनिया का काम हो उसको हटा दीजिएगा, क्योंकि अब ऊर्जा में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, रफ्तार में बिल्कुल बढ़ोतरी होनी चाहिए। रफ्तार में बढ़ोतरी के लिए लगातार जुड़ते, जुड़ते रहना पड़ेगा। आज के इस टाइटल में आपको दिख रहा होगा कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं Alphanumeric Series. इस चैप्टर का इंपॉर्टेंस सबसे अधिक अगर किसी परीक्षा में है तो वो है आरआरबी का एग्जामिनेशन। आरआरबी के क्लर्क और पीओ एग्जामिनेशन में इस चैप्टर का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, खासतौर पर rrb clerk की एग्जामिनेशन में, जहां पे इस चैप्टर से लगभग लगभग 10 सवाल देखने को मिला करते हैं। लगभग 10 सवाल प्रीवियस पेपर्स इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण या रेफरेंस कह सकते हैं। आज की सीरीज, आज की सेशन में हम लोग ये 6 के 6 जो वैरायटी ऑफ सीरीज हुआ करते हैं इस चैप्टर के अंदर, letter series, digit series, alphanumeric series, alphanumeric symbol series, numeric series and word series, तमाम 6 के 6 वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस पे हम चर्चा करने वाले हैं आज के सेशन में। वो बेसिक कंपोनेंट इकट्ठा कर लीजिएगा, दिमाग, कंसंट्रेशन, नोटबुक और पेन। और आज के सेशन का जो टारगेट है वो सेट कर लीजिएगा दिमाग में कि आज हमें 2000 से अधिक यहाँ पे लाइव होने चाहिए हमारे स्टूडेंट्स। इसके लिए आप सभी को भी प्रयत्न करना पड़ेगा, क्योंकि अब आवश्यकता है कि जितनी ऊर्जा हम झोंक रहे हैं उसके तरफ से, आपके तरफ से मतलब थोड़ी ऊर्जा होनी चाहिए। सेशन को लाइक कर लीजिएगा इनिशियल स्टेज में ही, नोटबुक, पेन, दिमाग, कंसंट्रेशन रख लीजिए अपने पास। शुरुआत करते हैं। शुरुआती बातों में इस बात को पढ़ते हैं, there is no elevator to success, you have to take stairs. Fact है, दुनिया में शॉर्टकट की बातें करने वाले बहुत लोग मिलेंगे आपको। तुक्का कैसे लगाते हैं इसके वीडियोस भी यूट्यूब पे आपको दिख रहे होंगे आजकल। ये मतलब ये शुरू हो चुका है इस तरह का चीज़, मतलब लोग डालते रहते हैं और बड़े अच्छे अच्छे लोग डाल देते हैं तुक्का कैसे लगाते हैं। एंड लिटरली मैं बहुत दुखी हो जाता हूँ जब इस तरह की बातें कोई एक अच्छा प्रतिष्ठित टीचर कर रहा होता है तो। लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई शॉर्टकट सच में नहीं है सक्सेस का, आपको घिसना ही पड़ेगा। और उसी को यहाँ कंपेयर किया गया स्टेयर्स से। स्टेयर्स जो है वही लेना पड़ेगा, कोई लिफ्ट वगैरह या एलिवेटर नहीं है इसके लिए। कोई शॉर्टकट की बात करता है उस वीडियो को तुरंत बंद कर दिया कीजिए, because वो सिर्फ व्यूज़ के लिए होते हैं, वो सिर्फ आपको पथ भ्रमित करने के लिए होते हैं। Because दुनिया में हर इंसान हर चीज़ के लिए शॉर्टकट ही ढूंढता है सबसे पहले, तो इस बात का ख्याल रखिएगा।
शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं। आज के सेशन में हम एजेंडा क्या रखे हुए हैं, क्या क्या डिस्कशन होने वाला है। तो सबसे पहले हम टिप्स और टारगेट टाइम पे चर्चा करने वाले हैं कि Alphanumeric Series का वो कौन सा महत्वपूर्ण बिंदु है, इसका ख्याल रखना चाहिए अपने को, वो कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं इनका ख्याल रखना चाहिए अपने को, उस पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ टारगेट टाइम क्या होना चाहिए, अगर इस चैप्टर के सवाल को प्रैक्टिस किया जाए तो किस हद तक प्रैक्टिस करनी चाहिए, उस प्रैक्टिस की सीमा क्या होगी। सीमा तो वैसे कुछ नहीं होता, लेकिन फिर भी अगर परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आपको पता है कि इस चैप्टर से सवाल आने वाले हैं अलग अलग बैंक और इंश्योरेंस के एग्जामिनेशन के प्रीलिम्स परीक्षा में, तो स्पीड कितनी रखी जाए उस पर चर्चा जरूर करेंगे कि एक रेफरेंस टाइम तो होना ही चाहिए कि तब तक जरूर प्रैक्टिस करें। उसके बाद हम लोग यहाँ पे अल्फाबेट सीरीज, that means की लेटर सीरीज पे चर्चा करेंगे, फिर डिजिट सीरीज के सवाल डिस्कस करेंगे, हम Alphanumeric Series के सवाल डिस्कस करेंगे, Alphanumeric सिंबल सीरीज के सवाल डिस्कस करेंगे, फिर वर्ड सीरीज, फिर न्यूमेरिक सीरीज, इस तरीके से पूरे पूरे वैरायटी ऑफ क्वेश्चन से हम मिल रहे होंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है, दिमाग, कंसंट्रेशन, नोटबुक, पेन रख लीजिए। हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और लगातार बने रहिएगा, because लगातार बने रहने वाले ही लोग असली में झंडा गाड़ते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो निश्चय होना चाहिए, निश्चय, क्योंकि भाई बहुत इजीली नहीं मिलता है कोई चीज। जब तू पार वहां तक जाएगा और विजय पताका छाएगा, जब आंखों में निश्चय होगी तब जीत तेरी प्रबल होगी, हवा में नहीं होगा। आइए शुरुआत करते हैं। Alphanumeric Series चैप्टर का जब भी जिक्र होता है, जब मैं अपने फाउंडेशन बैचेस में या फिर जब हम डेडिकेटेड बैचेस में बात करते हैं इस चैप्टर के बारे में, तो बच्चों को याद होगा जिन बच्चों ने पढ़ाई करी है उस बैचेस के अंदर, कि हम सबसे पहला जो पॉइंट यहाँ डिस्कस करते हैं वो यही करते हैं कि यार देखो, इस चैप्टर का इंटेंशन या टारगेट क्या है, या फिर हम हर चैप्टर में उस चैप्टर का जब टाइटल हमारे सामने होता है तो हम सबसे पहले यही बात करते हैं कि ये पहले पता होना चाहिए तुम्हें कि ये चैप्टर तुमसे चाहता क्या है। और Alphanumeric Series चैप्टर का जो डिमांड है ना, वो आपके कंसंट्रेशन को चेक करने का डिमांड है, because यहाँ पे भीड़ है। क्या है? भीड़। और भीड़ किसको कह रहे हैं हम? श्रृंखला को कह रहे हैं। सीरीज आखिर कैरी क्या करता है? सीरीज कैरी करता है अपने अंदर लेटर्स को, सिंबल्स को, डिजिट्स को, अंकों को, इस तरीके से चीजें भर भर के रख दी जाती हैं आपके सामने। और वो कुछ भी प्रोसेस कर रहे हैं, वो कहेगा अपने सवाल के अंदर, उस उसके अंदर फिर वो जो प्रोसेस करने बोलेगा ना, उसको ढूंढना पड़ता है आपको श्रृंखला में चीजों को। That means कि उस भीड़ में से चीजों को आइडेंटिफाई करना, ढूंढना और फिर उसकी तरफ से आंसर पुट करना कि भैया ये आंसर है। ये जो ढूंढने की प्रक्रिया है ना, इसका डिमांड यही साबित करता है कि आपकी तरफ से कंसंट्रेशन हाई चाहिए। So I will request everyone to have that concentration in this topic of Alphanumeric Series. जब भी आप इस चैप्टर को सॉल्व करते हैं तो एक्स्ट्रा कॉन्शियस रहा करें, इसकी डिमांड यही है। सवाल बहुत सरल होते हैं, आप जितना ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं कि सही होगा, वहीं पे आपका एक्सपेक्टेशन टूटता है, क्योंकि आप मिस्टेक्स कर देते हैं। वो मिस्टेक्स बहुत हैवी नहीं होते, सिली मिस्टेक्स हुआ करते हैं। शुरुआत करते हैं। जब भी इस चैप्टर का जिक्र होना, दो बिंदु हमेशा ध्यान रखिएगा। कौन सा बिंदु? तो पहले दो शब्द हैं, एक हमारे पास है precede, preceded by, preceded by, इसका मतलब क्या है? या फिर एक और वर्ड मिलेगा आपको, followed, A is followed by, ये वर्ड खूब मिलता है अपने को। इसके जगह पे कई बार ये सक्सीड वर्ड भी इस्तेमाल करते हैं, Succeeded by, succeeded by, ये दो शब्द सबसे पहले साफ होना चाहिए आपके दिमाग में। कोई एक 0.1% का भी कोई मिलावट नहीं होना चाहिए कि इसका मतलब मायने क्या है। प्रीसीडेड का मतलब होता है ठीक पहले। क्या मतलब होता है? पहले। थोड़ा हिंदी में स्पीड थोड़ा कम रहता है मेरा, लेकिन हाँ बोलने में बहुत तगड़ा है। पहले, या फिर इसे हम टेक्निकली अगर ऑब्जर्व करना चाहेंगे तो बोलेंगे टुवर्ड्स, टुवर्ड्स लेफ्ट बोलेंगे हम इसे। क्या बोलेंगे? Towards left. एग्जाम्पल भी समझाऊँगा मैं आपको यहाँ पे। एग्जाम्पल यहाँ ले लीजिए सबसे पहले। अब जैसे कि मान लो लिखा हुआ है, अ, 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 चैंपियन। क्या लिखा हुआ है? चैंपियन। इस पी को प्रीसीड कौन कर रहा है? P is preceded by M, towards left hand side. किसी बच्चे को हो सकता है ना कि इस शब्द से प्रीसीडेड बाय मतलब क्या सर, क्या गुरुजी, कुछ नहीं बे, टुवर्ड्स लेफ्ट। इससे इजी क्या किया जा सकता है इस चीज को? एकदम आसान बना दिया गया आपके लिए। क्या टुवर्ड्स लेफ्ट हैंड साइड, कौन है टुवर्ड्स लेफ्ट हैंड साइड? भैया एम है। इमीडिएटली टुवर्ड्स जो है ना, towards left hand side, immediately left कौन है? तो भैया आपके पास यहाँ पे एम है, बात खत्म। इतना ही समझना है। पूछेगा एम इज प्रीसीडेड बाई तो A, A is preceded by H, H is preceded by C, C is preceded by कुछ नहीं। ठीक है। सेकंड वर्ड होता है सक्सीडेड बाय और you can say followed by. इसका मतलब होता है बाद में। क्या मतलब होता है? बाद में, मतलब towards right, towards right, towards right hand side. कौन? जैसे कि इसी पी के बारे में पूछा जाए, भाई P is followed by, P को फॉलो किस, पी जो है फॉलो किया जा रहा है किसके द्वारा? तो आई के द्वारा। आई किसके द्वारा? तो ओ के द्वारा। ओ किसके द्वारा? तो एन के द्वारा। या फिर सी किसके द्वारा? तो एच के द्वारा। एच किसके द्वारा? तो भैया ए के द्वारा। बात खत्म। ये दो शब्द सबसे पहले दिमाग में, जैसे नाम हो Alphanumeric Series चैप्टर, सबसे पहले ये दो, दो पॉइंट आपके दिमाग में आना चाहिए, दो शब्द दिमाग में आना चाहिए भाई, प्रोसीड एंड फॉलोड, खत्म। इसके आधार पे आपका चैप्टर जो होता है ना, आपका चैप्टर का जो डिमांड है ना, वो बहुत हद तक पूरा हो जाता है इस दो शब्द से सिर्फ। अब इसे इंप्लीमेंट करने की बारी होती है कि भाई इसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाए। ऑफकोर्स हम इंप्लीमेंट करना भी सीखेंगे सवालों के जरिए। उससे पहले हम एक चीज और समझा दें आपको। आपको ये फॉर्मूला याद होगा, एक सवाल मैं लिखता हूं यहां पे, कोई श्रृंखला, यही मान लो यही श्रृंखला है, ये हमारा समझ लो कि एक ही साथ लिखा हुआ है सब, ठीक है ना। अब यहां लिख दिया जाए which letter is third to the left of seventh letter from left end of the above series.
ये हमारे पास सवाल है। इसी सवाल में इसी इसी मान लो ए एल ऐसे कुछ मान लो कि यहां तक हमारे पास जो श्रृंखला यही है। अब इस सवाल का जवाब ढूंढना बहुत आसान है और बहुत तुरंत मालूम होना चाहिए आपको। नहीं मालूम है तो समझ लो तुम बैल बुद्धि बालक हो, तुमने ढंग से पढ़ा नहीं है, तुम पापी इंसान हो। Because सबसे पहली बात, ये चैप्टर आपके सिलेबस में पहले चैप्टर के तौर पर पढ़ाना चाहिए और मैं हमेशा इस चैप्टर को पहले चैप्टर के तौर पर पढ़ाता हूं, तो तुरंत मालूम होना चाहिए चीज। उसने क्या क्या बोला है आपसे? बोला थर्ड, और क्या बोला लेफ्ट, और क्या बोला सेवेंथ, और क्या बोला लेफ्ट। वैसे बोला तो बहुत कुछ, लेकिन अपने को सिर्फ ये चार बिंदु दिखाई देने चाहिए। अगर आपके सामने सवाल रखा गया ना इस तरीके से, तो आपको सिर्फ ये चार, चार ही शब्द दिखने चाहिए इस सवाल में से। Third, seventh, left, left, four, left, H, answer खत्म, टाटा बाय बाय। ठीक है ना। अब मान लो किसी चर्सी एग्जामिनर ने क्या किया, बोला कि नहीं भैया मेरे को यहां लेफ्ट पसंद नहीं आ रहा है, यहां भी पसंद नहीं आ रहा, मैं दोनों जगह राइट कर दूंगा, तो क्या हो जाएगा? तो भी हमें वही करना है, राइट राइट माइनस करेंगे, सात में से तीन घटाया कितना हो जाएगा चार, चार काउंट करेंगे, उत्तर क्या हो जाएगा आर, उत्तर क्या हो जाएगा आर, खत्म। राइट साइड से काउंट करेंगे इस बार। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। किसी इंसान ने कहा कि नहीं भाई मुझे तो यहां लेफ्ट नहीं वहां लेफ्ट पसंद आ रहा है, लेकिन यहां पे मुझे राइट पसंद आ रहा है। हमने कहा ठीक, खेल लो तुम भी, हम इसका भी उत्तर देंगे। अब उसने बोला which letter is third to the left of seven letter from the right end, खत्म। अब इस बार फिर खत्म करेंगे, देखिए कैसे, राइट लेफ्ट डायरेक्शन डिफरेंट हो गया है, डायरेक्शन डिफरेंट जोड़ देंगे, सात तीन दस, काउंट कहां से करेंगे राइट हैंड साइड, जो सेकंड डायरेक्शन रहेगा उधर से। हिंदी में पढ़ने वाले बच्चों के लिए पहली दिशा की तरफ से काउंटिंग करेंगे और इंग्लिश में पढ़ने वाले बच्चे के लिए right hand side, that mean second direction के हिसाब से में से काउंट करेंगे। राइट साइड से दसवां लेटर कौन है? हमने कहा भाई तो यहां पे हमारे पास हो गए छह, यहां पे हो गया E is the correct answer for this particular question जो अभी हमारे स्क्रीन पे है। कल को किसी ने कहा नहीं भाई मुझे यहां पर तो लेफ्ट पसंद था, यहां पे मुझे भैया राइट अच्छा लग रहा है। हमने कहा कर लो, तुम भी खेल लो अपने जीवन में कुछ। तो यहां हो गया राइट और यहां हो गया लेफ्ट। अभी भी प्रोसेस तो वही है, डायरेक्शन डिफरेंट मतलब जोड़ने का है, सात तीन दस काउंट करेंगे लेफ्ट साइड से, बिकॉज एंड के साथ जो सेकंड डायरेक्शन हमारे पास है वो लेफ्ट है। इस बार काउंट करेंगे यहाँ पे तो चार चार आठ और दो दस, इस बार R is a correct answer, left side से हो गया काउंटिंग दस, काम खत्म। ठीक, क्लियर है। बस इतनी ही सी बातें अपने को चैप्टर में सवाल पे जाने से पहले आनी चाहिए। इसके बाद जो भी बातें होंगी वो सवाल के जरिए ही होंगी। बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल नॉलेज आप सवाल के साथ अभी ग्रैब करेंगे, सीखेंगे। फिलहाल लेकिन इतनी बातें मालूम होनी चाहिए। इस इन पूरी चर्चाओं को जो हमने चार बातें ही बोली हैं, उन चार बातों को मैं यहाँ एक बॉक्स में समझा देता हूं कि चार बातों को मतलब चार फॉर्मूला कह सकते हैं आप इसे। जब भी आपके सामने लेफ्ट और लेफ्ट डायरेक्शन रहे तो समझ लीजिए कि आपका आउटकम जो होगा वो आपका माइनस करके आएगा, ठीक है ना। और डायरेक्शन ऑफ काउंटिंग क्या रहेगा, लेफ्ट रहेगा, लेफ्ट एंड से आप काउंट करेंगे।
ये हमारा पहला डायरेक्शन है, ये सेकंड डायरेक्शन है, हम सेकंड डायरेक्शन काउंट करते हैं तो यहाँ कॉमन डायरेक्शन है तो कोई दिक्कत होता नहीं है। मान लो हमारे पास पहला डायरेक्शन है राइट, दूसरा डायरेक्शन है फिर राइट, लेकिन डायरेक्शन तो कॉमन है। कॉमन डायरेक्शन मतलब फिर से क्या करेंगे, माइनस करेंगे। काउंट कहां से करेंगे, तो राइट डायरेक्शन से करेंगे, मतलब जो सेकंड डायरेक्शन हमारे पास है, सेकंड डायरेक्शन कौन है यहाँ पे, तो राइट है। थर्ड सिचुएशन क्या हमारे पास है, मान लो हमारे पास पहला डायरेक्शन लेफ्ट है और दूसरा डायरेक्शन राइट हमारे पास है। इस सिचुएशन में क्या करेंगे हम लोग, तो इस सिचुएशन में हम प्लस करने वाले हैं। काउंट कहां से करेंगे हम, तो सेकंड डायरेक्शन से, मतलब फिर से काउंट कहां से करेंगे हम, राइट से काउंट कर रहे होंगे, जो हमारे पास सेकंड डायरेक्शन है हमारे पास, ठीक है ना। अगर यहां पे राइट हो और सेकंड डायरेक्शन हमारे पास लेफ्ट हो तो काउंटिंग कैसे करेंगे भाई, पहले तो करेंगे क्या हम लोग, तो करेंगे जोड़ेंगे, और यहां पे क्या करेंगे, काउंटिंग कहां शुरू करेंगे, तो लेफ्ट एंड से शुरू करेंगे। So these are the four points we should know if we are talking about alphanumeric series chapter, because ये सवाल बहुत इजी होते हैं, लेकिन मसला यह है कि इन सवाल इस चैप्टर में अगर जीत हासिल करनी है तो आपके पास होना चाहिए रफ्तार, बेशुमार रफ्तार, और रफ्तार के हवा में नहीं, एक्यूरेसी कैरी करने के साथ, जो सबसे कठिन काम होता है जीवन में। आपके वनडे एग्जाम्स का सबसे पहला डिमांड क्या है, you must have that speed. If you are able to solve the question, that is not a big deal. If you are able to solve the question with speed and accuracy, that is the thing. ठीक, क्लियर? शुरू किया जाए, सवालों का सिलसिला शुरू किया जाए। I think ये बेसिक इन्फॉर्मेशन इतना काफ़ी है। तो हमेशा इसको याद करने के लिए ऐसा कर सकते हैं आप लोग कि सेम डायरेक्शन मतलब सेम लेस, ऐसे कर सकते हैं। सेम डायरेक्शन में क्या करेंगे आप, लेस करेंगे आप, सेम लेस, और जो हमारे पास डिफरेंट है, डिफरेंट ऐड, ठीक है ना, डिफरेंट सम या कर सकते हैं, ऐसे भी सम भी बोल सकते हैं आप उसमें, ठीक है, क्लियर है? हाँ ठीक, दिखाई दे रहा है अभी। चलें चलें, okay. So shall we start the Shikha, मैं देख लिया आपका कमेंट। आज क्लास हो नहीं पाई थी ढंग से, मतलब uh, मैंने स्टार्ट किया बट कुछ बफरिंग इशू आ गया था। मैं आज सारे ग्रुप में लाइव आने वाला हूँ शाम में। जो एवेंजर्स का ग्रुप है उसमें भी मैं लाइव आने वाला हूँ, जो एवेंजर्स 2.0 का टेलीग्राम ग्रुप है उसमें भी लाइव आने वाला हूँ, जो रिपीटर्स का टेलीग्राम ग्रुप है उसमें भी लाइव आऊँगा, वीडियो चैट करेंगे अपन आज रात में, और जो और भी ग्रुप्स हैं सब में लाइव आने वाला हूँ, तो उसमें सब बता दूंगा प्रॉपर्ली, इनके आपके क्वेरीज का आंसर दे दूंगा मैं आज, ठीक है। तो मैं नाइन पी एम पे रिपीटर्स का टाइम रखा हूँ, नाइन थर्टी हो सकता है आधे घंटे के बाद आपके ग्रुप में आ जाऊँ, मतलब एवेंजर्स में आ जाऊँ, फिर आधे घंटे बाद एवेंजर्स 2.0 में आ जाऊँ, इस तरीके से आधे घंटे का तीनों ग्रुप में मैं, मैं तीनों जो ग्रुप बना हुआ टेलीग्राम का उसमें मैं लाइव डिस्कशन करने वाला हूँ, ठीक है ना, ठीक है।
क्लियर? चलिए शुरू करते हैं। एक चीज आपको और मालूम होना चाहिए इस पे जाने से पहले, वो होता भी है कि सर ठीक है आपने बता दिया ये सब चीज, अब ये बताइए टारगेट टाइम क्या होना चाहिए। टारगेट टाइम देखो, target time of this chapter, मतलब इस चैप्टर के सवाल जब सॉल्व कर रहे हो तो फाइव क्वेश्चन सेट के लिए आपके जो समय खर्च होने चाहिए वो डेढ़ मिनट के लपेटे में होना चाहिए, डेढ़ मिनट के आसपास, ठीक है ना। दो मिनट नहीं जाए तो बेहतर है। आप इसको एक मिनट से लेके डेढ़ मिनट में पाँच सवाल बना के फेंकने की क्षमता रखते हैं तो आप परीक्षा के काबिल हैं। सिंपल सिंपल बात। एक से डेढ़ मिनट का वक्त आपका है टारगेट टाइम के तौर पे। इस, इससे अधिक वक्त लग रहा है मतलब आपको कॉन्सेप्ट या फिर आपका कंसंट्रेशन पावर अच्छा नहीं है, क्योंकि डिमांड कंपटीशन में आप इस चैप्टर में तभी बने रहेंगे जब आप इस स्पीड को कैरी करते के साथ साथ एक्यूरेसी कैरी कर पा रहे हैं। That's it. एक मिनट से लेकर डेढ़ मिनट में, कभी कभी डेढ़ मिनट बोल देता हूं इसलिए कि मान लो सवाल के पैसेज बड़े बड़े दे दिए इन्होंने, मान लो कहीं पीओ एग्जाम में, तो of course you will be a bit slow. ठीक है, क्लियर क्लियर शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे आने वाला है, सो आप सभी को आवश्यकता है कि आप सभी लोग रेडी हो जाएं और पहले सवाल की तरफ मूव करते हैं। अब आवश्यकता है कि आप प्रोसेस करें। छह के छह मतलब तीस सवाल होगा, एक के बाद एक के बाद एक, टाइमर के साथ सारे सवाल हैं। So get ready and try to answer the question. Download कर लीजिएगा एप्लीकेशन अगर एप्लीकेशन आपके पास नहीं है तो। ठीक है, क्लियर है, ओके। टाइम स्टार्ट करते हैं। एम इधर आ गया है, लास्ट का है, ई के बाद एम होगा, ध्यान रखिएगा। चले अब सवाल में देखिए, सबसे पहले वही दो वर्ड मिल गए आपको, preceded by and followed by, ठीक है ना। अब सवाल का पहले पढ़ते हैं, सवाल क्या डिमांड कर रहा है। How many alphabets are there, that means कि ये लेटर है। How many alphabets are there which are preceded by consonant, मतलब पहले क्या चाहिए अपने को, कॉन्सोनेंट चाहिए, बाद में क्या चाहिए अपने को, वॉवेल चाहिए। अब आप खुद बताइए इस सवाल को अटैक कैसे करेंगे इस सवाल पे, तो ऑफकोर्स हम वॉवेल के जरिए करेंगे। वॉवेल को हम इंपॉर्टेंस देंगे सबसे पहले। हम लेटर यहां पे है, यहां कॉन्सोनेंट है, यहां लेटर मतलब वॉवेल कॉन्सोनेंट कुछ भी हो सकता है। तो जाहिर सी बात है कि हम इस पे नहीं काम करेंगे, हम इस पे काम करेंगे, पहले इसको इंपॉर्टेंस देंगे, प्रायोरिटाइज इसको करेंगे हम। उसने बोला है अल्फाबेट, हम लेकिन देंगे वॉवेल को, because vowel को इस भीड़ में आइडेंटिफाई करना ईजी है। वॉवेल के पहले कोई भी लेटर चलेगा, वॉवेल है तो भी चलेगा, कॉन्सोनेंट है तो भी चलेगा, लेकिन उसके पहले क्या होगा तो कॉन्सोनेंट ही चलेगा। दैट मीन हम अटैक करते हैं सवाल पे। यहां हमारे पास वॉवेल तो मिला है, लेकिन इसके अल्टरनेट में हमारे पास कॉन्सोनेंट नहीं है।
हमारे पास देखिए यहाँ पर क्या है भाई, वॉवेल कहाँ है, वॉवेल कहाँ है, वॉवेल यहाँ पे हमारे पास वॉवेल है, उसके पहले हमारे पास लेटर है, उसके पहले हमारे पास कॉन्सोनेंट है, दैट मींस ये काउंट कर लेंगे हम लोग। वॉवेल दो लगातार लेटर और भी हैं, काउंट करेंगे। वॉवेल हमारे पास यहाँ पे है, दो लगातार कोई भी लेटर होगा चलेगा, मतलब यहाँ पे हमारे पास लेकिन वॉवेल नहीं चलेगा, यहाँ कॉन्सोनेंट है तो चलेगा, काउंट हो गया हमारा। देन हमारे पास ए है यहाँ पर, ई भी हमारे पास यहाँ चलेगा, दैट मीन्स हमारे पास ए के आर भी चलेगा। अब हमारे पास नेक्स्ट क्या है, तो हमारे पास यहाँ एम है, एम क्या है, वॉवेल है क्या, नहीं है, दैट मीन्स ये हमारे पास गया। अब बच्चा हमारे पास काउंट करते हैं वापस से, कुछ मिस तो नहीं हुआ, कुछ मिस तो नहीं हुआ हमारे पास, कुछ मिस तो नहीं हुआ, नहीं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास दो बनेगा, एक और बनेगा यहाँ पर, क्यों, उसने बोला है वॉवेल, यहाँ पे हमारे पास ई है ना, तो ये वॉवेल यहाँ कोई भी लेटर चलेगा और यहाँ कॉन्सोनेंट है, दैट मीन्स यहाँ पे दो हो गया। हमारे पास पांच इज द करेक्ट आंसर, पांच हमारे पास ऑप्शन में नहीं है, लेकिन मोर देन फोर हमारे पास ऑप्शन में है। ठीक, कोने में हमारे पास देखिए ई भी बन रहा है। कुछ बच्चों का आंसर डी आ रहा था, कुछ बच्चों का आंसर ई आ रहा था। जिन बच्चों का आंसर डी आ रहा है उन्होंने मिस्टेक वही किया कि वहां पे वो इस जगह पे वॉवेल तो नहीं देख पाए, यहाँ पे वॉवेल को देख के आगे बढ़ गए। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। So first set of question was very good, पहला ही सवाल बहुत बढ़िया था, बहुत ही बहुत बढ़िया सवाल। अब देखिए इस सवाल को में कोई कठिनाई है क्या नहीं, लेकिन क्या आप रफ्तार में कंसंट्रेशन कैरी कर पाते हैं, बस उतने ही की जवाबदेही आपको रखनी है। सवाल नंबर दो आपके स्क्रीन पे, टाइमर आपके पास है, जल्दी से। ऑप्शन नंबर ई यहां पे आर है, ऑप्शन नंबर ई क्या है, आर है। चलें नाउ, अब अभी हमने जो फॉर्मूला वाला कॉन्सेप्ट सीखा था उसके बारे में बात यहां पे पूछा गया है। Which of the following alphabet is seventh left, fifteenth left, आठ लेफ्ट, क्या होगा भैया, तो एम होगा। एम हमारे पास ऑप्शन नंबर बी में है। इतना ही समय लगना चाहिए। आपने कितना पढ़ा यहां पे, तो आपने पढ़ा भाई सात पंद्रह लेफ्ट लेफ्ट, डिफरेंस निकालना है, पंद्रह में से सात गया आठ होगा, काउंट करेंगे लेफ्ट साइड से, हमारे पास पहला मिला एफ, दूसरा मिला अपने को एम, बात खत्म। अब आप यहाँ पे ऐसे बंडल काउंट नहीं करेंगे, वन टू थ्री फोर ऐसे नहीं करना, आपको बंडल बनाना, F M, option number B, खत्म। सवाल नंबर तीन आपके स्क्रीन पे ये रहा, इसका हिंदी लैंग्वेज और टाइम आपके पास है, जल्दी से चले, time up. How many vowels are there, उन्होंने पहले ही बोल दिया लेटर सीरीज के मध्य सबसे ज्यादा प्रायोरिटी आपको देनी है वॉवेल की, अगर जिक्र हो गया तो वॉवेल को ही प्रायोरिटी दीजिएगा, इस बात का ख्याल रखिएगा। Preceded by consonant and also followed by a consonant, बाद में भी पहले भी दोनों जगह कॉन्सोनेंट चाहिए अपने को, लेकिन अटैक किस पे करना है, वॉवेल पे करना है। वॉवेल पे अटैक करने के बाद देखते हैं क्या होता है। वॉवेल हमारे पास यहां है, लेकिन अगल बगल कॉन्सोनेंट है क्या, हाँ काउंट। वॉवेल हमारे पास ऑप्शन किस तरीके से है, ऑप्शन काफी में है, ठीक है। वॉवेल हमारे पास जहां है उसके अगल बगल कॉन्सोनेंट है क्या, हाँ काउंट। वॉवेल कॉन्सोनेंट है क्या, हाँ काउंट, ठीक है ना। वॉवेल हमारे पास कॉन्सोनेंट है क्या, काउंट। वॉवेल हमारे पास कॉन्सोनेंट है क्या, नहीं। अब हमारे पास आई डोंट थिंक मिलने वाला है, सो एक मिनट, ठीक है ना, हमने चार ढूंढ लिया। और कोई वॉवेल हमारे से मिस हुआ है? नहीं। I think चार is the correct answer. Option number B is the correct answer for this question. I hope. Concentration cross check करना बहुत जरूरी है। एक बार हल्का हल्का ऊपर नजर से, हाँ ठीक है, कुछ मिस तो नहीं हुआ, ठीक है ठीक है, ऑप्शन नंबर, बिकॉज अगर दो सेकंड और खर्च कर सकते हैं, टिक टिक वन, टिक टिक टू, इतना ही आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो अगर दो सेकंड और खर्च करके चेक कर, क्रॉस चेक कर लें तो बेहतर है आपके लिए। Option number B is the correct answer, four is the correct answer for this question. Question number four आपके स्क्रीन पे है, ये रहा। इसका टाइमर ऑन करते हैं, try out to solve the question. एक बच्चे ने कमेंट किया है कि सर इस इन इन क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाएगी क्या? अभी सामने सवाल दिख रहा है तो नहीं सॉल्व करना है, पीडीएफ मिल जाएगी क्या? पीडीएफ का क्या, पीडीएफ का मतलब गुस्सा मत दिलाओ, मैटर ये है कि अभी साक्षात सवाल दिख रहा है ना, अभी सॉल्व करो। मैं आज ही मना करता हूं कोई पीडीएफ नहीं लगाएगा। क्या मजाक चल रहा है, पीडीएफ तो दिलवाते ही डेली, लेकिन ये क्या मतलब है कि पीडीएफ मिल जाएगा? पीडीएफ मिलेगा तभी पढ़ाई करोगे, अलग से बैठ के कभी नहीं पढ़ते हो तुम लोग पीडीएफ से। पीडीएफ से तो कभी पढ़ाई होती ही नहीं है। लिख लो इस बात को मेरे नाम के सामने कि सर ने, सर, सर ने ऐसा बोला है, फैक्ट बता रहा हूं मैं। तो साक्षात सवाल देख रहे, लाइव सॉल्व खत्म खत्म करो अभी से लेके अब अगले चालीस मिनट में, आधे घंटे में क्या होगा कि और पच्चीस सवाल खत्म हो जाएंगे और आप अलग सुस्ताएंगे, आप सोचेंगे करेंगे हम, अरे करवा तो रहे हैं भाई, कर लो ना साथ में, एकदम रूटीन बना लो इस चीज का। How many consonants are there which are immediately preceded by consonant and also followed by consonant? That means तीन लगातार कॉन्सोनेंट चाहिए अपने को, ठीक है ना, तीन लगातार कॉन्सोनेंट चाहिए अपने को। हम चेक करना शुरू करते हैं, तीन लगातार कॉन्सोनेंट हैं क्या कहीं पे? ऑफ कोर्स यहां पे है, यहां पे है, यहां पे है, ऐसे तो बहुत सारे मिल जाएंगे भाई। चलो ठीक है, एक दो तीन, फिर यहां पे हमारे पास चार, फिर यहां पे हमारे पास पांच, फिर हमारे पास यहां पे छह, तो ऑप्शन ही नहीं है यहाँ पे। वही तो मैं देख के ही बोल रहा हूँ, बहुत सारे आ जाएंगे ऐसे में तो। छह तो यहीं मिल गए अपने को, एक दो, मतलब यहाँ पे एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छह हो गया, फिर देखो सात, ठीक है, फिर हमारे पास ये आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ठीक है, तेरह, ठीक है, तेरह हमारे पास है, थर्टीन, असल तो अभी थर्टीन है, तेरह, <laughs> थर्टीन यहां पे है। ऑप्शन को बोलो तुम जाओ तेल लेने, हम अलग से ऑप्शन बनाएंगे, तेरह, ठीक है ना। More than ten is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर पांच आपके स्क्रीन पे है और इसका टाइमर ऑन करते हैं जल्दी से प्लीज। ऑप्शन नंबर इसका जो ई है नन ऑफ दिस है, इसका ऑप्शन नंबर ई जो है वो नन ऑफ दिस है, ध्यान रखिएगा, वो थोड़ा विजिबल नहीं है आज का पीपीटी, थोड़ा सा फॉन्ट के हिसाब से लगता है कुछ गड़बड़ हुआ है।
<clears throat> चलें, clear? Okay, option number C is the correct है। चलो बढ़िया है, लकीली मैं बच गया बिकॉज जो ऑप्शन नहीं दिख रहा है वो आंसर नहीं है कम से कम। If all the consonants are change to the previous vowel, बहुत बढ़िया, pre, sorry previous letter, okay, consonant minus one करने का है, ठीक है बाबा। And all the vowels are change to the next letter in the alphabetical series, that means कि वॉवेल में प्लस वन करने का है, हमने कहा ठीक है। Then how many vowels are there in the series, इसका शॉर्टकट मैंने बता रखा है, पचासों बार बताया कि भैया इसका शॉर्टकट क्या है। हमने कहा सुनो ऐसा है, इतना बड़ा मतलब बेवकूफी कर रहा है ये सवाल, मतलब बेवकूफी सवाल नहीं कर रहा, आपको बेवकूफ बनाना चाह रहा है सवाल। इसने कहा कि ऐसे कितने कॉन्सोनेंट हैं पूरे श्रृंखला में जिसको अगर हम जिसको जिसके प्रीवियस लेटर को में पलट दें हर कॉन्सोनेंट को, और वॉवेल को हम प्लस वन कर दें, मतलब नेक्स्ट लेटर में चेंज कर दें, तो फिर बताओ कि कितने ऐसे वॉवेल होंगे इस श्रृंखला में। हमने कहा एक बात बताओ भाई, ऐसा कौन सा वॉवेल तुमने देखा है इसमें वॉवेल में प्लस वन करने में वॉवेल मिलता है? तो Alphanumeric Series खुद बोलेगा नहीं भैया मैं तो नहीं देखा हूं। तो भैया तो तुम बकलोल बना रहे हो क्या हमको, इस पे तो हम काम ही नहीं करने वाले हैं, वॉवेल लेटर पे तो काम करेंगे नहीं, बिकॉज हर एक पैसे काम करता रहता तो कितना समय लगेगा। दैट मीन्स आप सोचिए, इस सवाल से आप खुद समझिए कि सवाल का डिमांड क्या है। उसे ही पता है कि हर एक लेटर पे अगर बच्चा ये करता रहेगा तो उसे वॉवेल प्राप्त कर कितना कितना समय लगेगा उसे सॉल्व करने में। उसका डिमांड इसका मतलब कुछ और है, क्या डिमांड है? तो कॉन्सोनेंट माइनस वन, हमें देखना पड़ेगा कौन कौन सा ऐसा कॉन्सोनेंट है इसको माइनस वन करने पे वॉवेल मिलता है। तो भैया B J P F V ये वो कॉन्सोनेंट हैं, इसको माइनस वन करेंगे अपन तो क्या प्राप्त होगा, वॉवेल। और उन्होंने पूछा क्या है कि कितने वॉवेल बचेंगे, हमने कहा भाई काउंट कर लेते हैं। हमने कहा ठीक है, हम देखते हैं इन इन लेटर में से कितने कौन कौन से लेटर यहां पे दिख रहे हैं। हमने कहा B J P F V, ठीक है ना, तो हमने को वी मिल गया, एफ मिल गया, ठीक है ना, जे मिल गया, एफ मिल गया, तो हमारे पास चार तो मिल चुके हैं यहाँ पर, मोर देन थ्री हमें यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है, option number C is the correct answer. बात खत्म हो गया, इतना ही करना है हमें। चार मिल गया ना, ऑप्शन को भी देखते रहना कितना ऑप्शन दिख रहा है, मोर देन थ्री का विकल्प हमारे पास है, चौथा मिल चुका है, आगे ढूंढेंगे ही नहीं हम लोग। Option number C is the correct answer for this question. I hope you got that everyone, ठीक है ना। तो सारा प्रोसेस नहीं करना है, है? बहुत ज्यादा वजन लेके नहीं पढ़ाई करना है कि हाँ ढूंढना ठीक है हम करेंगे। अरे क्यों करेंगे भाई, the real demand is to find out the vowel की संख्या, ओनली वॉवेल्स। पूरे श्रृंखला में हमारे पास, पूरे अल्फाबेटिकल सीरीज में हमारे पास पांच ही वॉवेल है, तो पांच ही कॉन्सोनेंट होंगे। हम उन पांच कॉन्सोनेंट क्यों ना पहले से याद करके रखें, और ये बहुत बार आता है ये चीज। अगर कॉन्सोनेंट में प्लस हो तो भैया ये होता है Z D H N T, ये हमारे पास वो है जिसमें कि अगर प्लस वन कर दिया जाए, प्लस वन कर दिया जाए तो ये वॉवेल देते हैं। लेकिन इसमें क्या है, कंडीशन है, सवाल में अगर बोलेगा कि Z is considered, A is considered after Z, तो फिर Z, Z D H N T, otherwise D H N T, इतना ही याद रखिएगा। दोनों ही पूरा याद रखिए कि जेड डी में से D H N T normally होगा, जेड तब होगा जब सवाल खुद ही आपको बोल रहा होगा कैसा करना है।
ठीक है ना। चलिए सवाल पहला पांच सेट ऑफ क्वेश्चन समाप्त। इसमें हमने लेटर सीरीज पे चर्चा किया है। अगला सेट ऑफ क्वेश्चन जो होगा डिजिट सीरीज पे होगा, वहां पे हम odd number, even number, prime number पे खेल रहे होंगे। लैंग्वेज ऑफ क्वेश्चन लगभग लगभग ऐसा ही रहेगा, लेकिन देखते हैं सवाल किस तरीके का है। सवाल नंबर छह आपके स्क्रीन पे, और यहाँ पे ये सवाल जो है डिजिट सीरीज का है। ऑप्शंस आपके सामने है, सवाल आपके सामने है। ऑप्शन नंबर ई यहाँ पर भी नन ऑफ द अबव है, इसका ख्याल रखिएगा। ऑप्शन नंबर ई क्या है? नन ऑफ द अबव, जो थोड़ा विजिबल नहीं है आपको। Try out to solve the question. दस के बाद पूछेंगे आपका स्कोर क्या है। अब सवाल में लिटरली वही लैंग्वेज यहां पे इस्तेमाल किया गया, इसलिए बोलता हूं कि कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो बस हल्का हल्का बदलाव देखेंगे आप। How many even numbers are there which are immediately followed by even number, even number के बाद even number and immediately preceded by odd number. पहले पहले क्या चाहिए? ऑड नंबर चाहिए। हम क्या करने वाले हैं, हम दो लगातार इवन ढूंढेंगे, बिकॉज दो लगातार इवन को ढूंढ पाना थोड़ा इजी रह रहा होगा। चेक करते हैं, दो लगातार इवन कहीं पे है क्या, कहीं पे है क्या, कहीं पे है क्या, हाँ है। इसके पहले ऑड है, हाँ है, ठीक, पास हो गया ये। दो इवन नंबर एक ऑड नंबर, ठीक है। दो इवन नंबर, दो इवन नंबर, दो इवन नंबर हमारे पास यहां पे, फिर लेकिन नहीं नहीं यहां पे नहीं हो पाएगा, सॉरी। दो इवन नंबर एक ऑड नंबर, यस। दो इवन नंबर एक ऑड नंबर, यस। हमारे पास मोर देन थ्री में ऑप्शन दिखा था, option number D is the correct answer. बात करो, how to attack the question, how to approach the question, that matters. कि आप सवाल को बिल्कुल लेमैन मेथड से नहीं कर रहे हो। अच्छा कितने इवन नंबर हैं ये ढूंढना है, ऐसे इवन नंबर इसके पहले ऑड हो बाद में इवन हो, ठीक है। तो इवन नंबर अच्छा तुम्हारे बाद में है क्या, नहीं, अच्छा ठीक है। ऐसे नहीं करना। This is the बैल बुद्धि approach, this is the बैल बुद्धि अप्रोच। एंड बहुत सारे बच्चे ऐसे कर रहे होते हैं, क्या बोला उसने, तो इवन नंबर के पहले ऑड नंबर, इवन नंबर के बाद इवन नंबर, ठीक है, इवन नंबर तुम्हारे बाद इवन नंबर, अच्छा अच्छा नहीं है, अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात तो ऐसे करते हैं, ठीक है, पहले पहले चेक करते हैं, पहले ऑड है ना, ऑड है क्या, हाँ है, है, ठीक है ठीक है, बात नहीं है, नहीं है, ऐसा नहीं करना भाई। तुम्हें अपने आप को स्मार्ट इंसान दिखाना है, उन्हें चाहिए वो पैसा, बिकॉज वो ऐसे बंदे चाहिए बिकॉज वो पैसे के बीच में बैठने वाला बंदा होगा भाई, वो फालतू आदमी नहीं चाहिए उनको। सवाल नंबर सात आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन है। एक बच्चे ने कहा सर धीरे धीरे बताओ। कितना धीरे? इस वक्त में धीरे होने का स्पेस है क्या? How many such odd numbers are there? Odd number पे अटैक करने को कहा गया है which are immediately preceded and followed by prime number. Odd के अगल बगल क्या चाहिए अपने को? प्राइम चाहिए। क्या चाहिए? प्राइम चाहिए। बहुत ऑल्टरनेट प्राइम नंबर ढूंढने क्या है इसका मतलब? उसने बोला कि ऑड के अगल बगल क्या चाहिए? प्राइम चाहिए, मतलब immediately preceded by and followed by a prime number. हम क्या करने वाले हैं? हम ऑल्टरनेट प्राइम नंबर ढूंढने वाले, ऑल्टरनेट प्राइम नंबर, ठीक है। प्राइम नंबर बीच में ऑड नहीं, प्राइम नंबर बीच में ऑड, यस।
प्राइम नंबर बीच में ऑड, यस। प्राइम नंबर बीच में ऑड, यस, ठीक है ना। प्राइम नंबर बीच में ऑड नहीं भाई साहब, अ, अ, prime number, prime number, prime number बीच में ऑड नहीं, हाँ प्राइम नंबर बीच में ऑड, यस। तो एक दो तीन तो यही मिल गया अपने को, ठीक है ना, गलत तो नहीं पढ़ा हमने कुछ, ठीक है। अ, prime number, prime number, prime number बीच में नहीं, प्राइम नंबर नहीं, प्राइम नंबर बीच में ऑड नहीं है, प्राइम नंबर नहीं है, प्राइम नंबर हमारे पास प्राइम नंबर नहीं है, प्राइम नंबर नहीं है, प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर बीच में ऑड, प्राइम नंबर बीच में ऑड, ठीक है। तो हमारे पास कितने मिल गए, एक दो तीन चार मिल चुके हैं, फोर हमारे पास ऑप्शन में है, बाकी देखते हैं और क्या है। यहाँ भी देखें ना, ये वाला भी हमारे पास प्राइम नंबर बीच में odd, prime number, prime number, prime number, prime number, prime number नहीं है अब। That means correct answer is four, option number D is the correct answer for this question. ऐसे मिस्टेक करते हैं आप लोग। अब यहाँ बच्चे के आंसर क्या आता है, ऑप्शन नंबर ए, धड़ा धड़ धड़ा धड़ जल्दी जल्दी। अरे नहीं भाई, इतना भी नहीं करना है, जो सवाल अच्छा है तो अच्छा है। और आपको पता की बात बताऊं जो कोई नहीं बताएगा आपसे। नॉर्मली क्या होता है, शुरुआत में जब हम श्रृंखला सीरीज पढ़ते हैं, मतलब ये सीरीज पढ़ते हैं जब हम लोग, तो इसमें हमें मिलता है लेटर सीरीज और डिजिट सीरीज, जबकि ये है तो पहला दूसरा टॉपिक इस, इस, इस चैप्टर का पहला दूसरा सब टॉपिक है ये। इसके बाद आता है न्यूमेरिक सीरीज, वर्ड सीरीज वगैरह वगैरह। लेकिन हमेशा मैंने अपने बैच में बता रखा है ये आपको न्यूमेरिक सीरीज जो तीन तीन डिजिट वाले नंबर बनते हैं, पांच नंबर देते हैं वो लोग या वर्ड देते हैं वो लोग, या फिर Alphanumeric सिंबल सीरीज जो होता है, उन सबसे सबसे घातक होता है ये दोनों, लेटर सीरीज और डिजिट सीरीज। उन लेटर और डिजिट में भी सबसे घातक कौन होता है, डिजिट सीरीज, जो अभी आप कर रहे हैं फिलहाल, because इसमें भीड़ में से ना आपको बहुत टफ होता है आइडेंटिफाई, because वहां पे हमारे पास सिर्फ दो चेहरे हैं, वॉवेल कॉन्सोनेंट, वॉवेल कॉन्सोनेंट। यहाँ पे क्या होता है, वॉवेल सॉरी और even number, odd number, prime number, मामला यहाँ फंस जाता है बच्चे का। तो यहाँ मिस्टेक होने के चांसेस डिजिट सीरीज में खासतौर पर बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट आपके स्क्रीन पे ये रहा, उसका हिंदी लैंग्वेज और टाइम आपके पास है, जल्दी से प्लीज। चलें, बोल रहा है कि ऑल द इवन नंबर, बहुत बढ़िया सवाल है, ध्यान से कीजिएगा इस सवाल को, इस सवाल में हड़बड़ी की गुंजाइश नहीं है। All the even numbers which are immediately followed by a prime number, even number वैसे वाले इवन नंबर जो फॉलो किए जा रहे हैं किसके द्वारा, प्राइम नंबर के द्वारा, आर ड्रॉप्ड। किसको ड्रॉप करोगे भैया, तो इवन नंबर को ड्रॉप करना, प्राइम को नहीं करना, ध्यान रखना। All the even numbers which are immediately followed by a prime number are dropped, that means even number should be dropped from the string, then which of which number will be 11th from the left end. कहा भाई साहब लेफ्ट एंड से 11th क्या होगा, हमने कहा भाई काम करते हैं, पहले कुछ नंबर्स को ना उठा के बाहर फेंकते हैं। कौन से नंबर को, इवन नंबर को, जो कि इसके बाद क्या आ रहे हैं, प्राइम नंबर आ रहे हैं। इवन नंबर प्राइम आ रहा है क्या, यस, इसको हटाओ बाहर। इवन नंबर प्राइम आ रहा है क्या, नहीं।
इवन नंबर प्राइम आ रहा है क्या? यस, हटाओ बाहर। इवन नंबर प्राइम आ रहा है क्या? नहीं। इवन नंबर प्राइम आ रहा है क्या? यस, हटाओ बाहर। ऐसे ऐसे करना है अपने को। All the even numbers which are followed by a prime number are ignored, that means the even numbers will be ignored, जिसके जिस बात क्या आ रहा है प्राइम आ रहा है। इस सवाल मुझे बहुत कायदे से मालूम है कि मिस्टेक कर रहे होंगे आप लोग। पूछा क्या गया आपसे कि भाई बताओ, ये सब करने के बाद तो हमने इतना हद तक कर दिया है कि मैं क्या पूछा गया eleventh from the left end ना, तो ढूंढ सकते हैं आई थिंक हम लोग काउंट करते हैं यहाँ पे। आ, हमारे पास यहाँ तीन दो पाँच एक छः हो गया, छः चार दस हो गया और एक ग्यारहवां पूछा गया, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे five. Option number A is the correct answer for this question. Smart approach. कुछ बच्चे गलतियां करेंगे, अच्छा ठीक है तो और ढूंढते हैं, हाँ तो इवन नंबर प्राइम यस तुमको बाहर फेंकेंगे हम, इवन इवन नंबर प्राइम तुमको ही बाहर फेंकेंगे हम, ठीक है, इवन नंबर प्राइम इसको ही बाहर फेंको। अरे दोस्त क्यों थक रहे हो बे, तुमसे क्या पूछा गया था कि आगे पढ़ो ना, देन विच अटैक कब करना है देन के बाद, ये बात मैं हमेशा बोलता हूं मैं, देन के बाद देखो डिमांड क्या है उसके बाद अटैक करो सवाल पे। बहुत बच्चे क्या करते हैं, देन जो डिमांड है उस असली डिमांड को पढ़ेंगे नहीं, जो प्रोसेस करने बोला पढ़े उसको और दौड़ गए। अरे रुको भैया कहां भाग रहे हो। तो which will be the eleventh from the left, that means I think इतना करने के बाद एक एजम्पशन तो लग ही जाएगा कि हाँ इतना के बाद इलेवेंथ मिल जाएगा अपने को बे, ठीक है अब बढ़ते हैं आगे, ठीक है ना। तो आगे पूरा लास्ट तक नहीं जाना है, टाइम, टाइम बर्बाद नहीं करना अपना, हाँ मजदूर नहीं बनना है, ठीक है ना। चलिए, एक बच्चे ने कहा सर आपके पास तो बोर्ड है, आप ऐसे मार्क वार्क कर दे रहे हैं, हम क्या करेंगे? नहीं, तुम्हारे पास जो परीक्षा में जब जाओगे ना तो वहां जो शीट दिया जाता है ना, जब तुम Alphanumeric Series का सवाल सॉल्व कर रहे होगे तो इन्विजिलेटर आएगा तुमसे कागज छीन लेगा, बोलेगा नहीं कागज हटाओ इसके पास से, कलम, कलम कैसे यूज कर रहा है, बट कलम तो इधर छीन के चला जाएगा उस वक्त, पता है कि नहीं तुमको, छीन के चला जाएगा। अरे दुष्ट इंसान, जब तुम्हें जैसे जब काउंट देख रहे होगे तुम लिखते चले जाओगे, सिक्स को इग्नोर करना है, ठीक है भैया, एट को इग्नोर करना है, ठीक है ठीक है ठीक है, फिर से एट को इग्नोर करना है, ठीक है, लगता है मुझे हो जाएगा, ऐसे हो गया। इतना सिंपल तो है, इतना सिंपल तो है। सवाल नंबर नौ आपके स्क्रीन पे है और ये सवाल फिर से बहुत बढ़िया सवाल है। टाइमर ऑन है, जल्दी से, मुझे तो समझाना है तो मैं तो दिखाऊंगा ना मार्क करके भाई। चलें, If the last 15 numbers are reversed, then which number will be 21st from the left end? ये सवाल मुझे याद है कि ये सवाल हमने एवेंजर्स बैच में एग्जैक्टली ये सवाल कराया है, जिस बच्चे ने किया उसे याद होगा कि इस सवाल का अप्रोच क्या है। अब इतना कुछ करने को बोला गया कि भाई साहब लास्ट पंद्रह नंबर को रिवर्स करना है, which number will be twenty first from the left end.
क्या करे इंसान इस सवाल में? बहुत सारे बैल बुद्धि बालक इसमें सच में ऐसा करने लगेंगे, रिवर्स करेंगे, नया सीरीज लिखेंगे जाके कि हाँ भैया नया सीरीज क्या है, पहले सीरीज में जो बोला गया पूरा परिश्रम कर रहे होंगे, लेकिन असली में करना वो नहीं है। स्मार्ट बुद्धि लगानी है अपने को। उसने बोला कि भाई बताओ कि लास्ट के पंद्रह को रिवर्स करेंगे तो लेफ्ट साइड से ट्वेंटी फर्स्ट क्या होगा। इसमें सबसे पहला कदम क्या उठाएंगे आप, यहाँ पे काउंट करेंगे पूरे सीरीज में संख्या कितनी है। और काउंट करने के लिए वन टू थ्री फोर नहीं करना है, पांच पांच का बंडल। और इस बार मैं सर्कल नहीं ड्रॉ करूंगा और मैं काउंट भी करूंगा, मैं जब बोल रहा हूँ कॉन्सेंट्रेशन से वहां देखते रहना। हमने क्या किया, पहला जंप कहाँ लिया हमने, पांच पे लिया, तो हमें पांच हो गया, फिर मैंने हमारे पास वन पे देखो दस हो गया, सात पे पहुंचे पंद्रह हो गया, फिर नौ पे पहुंचे बीस हो गया, फिर हम कहाँ पहुंच गए तीन पे पहुंच गए पच्चीस हो गया, फिर हम कहाँ पहुंच गए आठ पे, कितना हो गया भाई तीस हो गया, और छः चार बच गया तो मतलब बत्तीस हो गया। मतलब बत्तीस हमारे पास हैं, हमारे पास बत्तीस है, तो राइट में हमारे पास सोलह सोलह का डिवीजन कह सकते हैं आप। राइट साइड से पंद्रह हमें क्या करना है, रिवर्स करना है, मतलब हमारे पास राइट साइड से पंद्रह काउंट कर लीजिए आप, तो हमारे पास बचेंगे कितने, जो बचेंगे वो सत्रह होंगे, ठीक है। राइट साइड से पंद्रह हम पहले काउंट कर लेते हैं क्या है, तो हमने कहा राइट साइड से पंद्रह हमारे पास जो होंगे वो होंगे आपके पास सात, और सात के बाद हमारे पास हो गए एक, और फिर हमारे पास हो गए पाँच, मतलब यहाँ तक हो गया सेवनटीन। अब जो भी हमारे पास है उधर से रिवर्स करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, nine is the correct answer. और रिवर्स करने की आवश्यकता भी नहीं है, हम क्या रिवर्स क्यों करना है भाई, हम रिवर्स करेंगे क्यों, हम बस काउंट करेंगे। क्या करेंगे, हमें दिख गया कि बत्तीस है ना, बत्तीस का मतलब है सत्रह, और इधर से जो काउंट करेंगे चौथा हमारा उत्तर होगा, मतलब nine is the correct answer. देखते हैं नाइन कहीं पे है क्या, ऑफकोर्स है, option number D is the correct answer. अब ये खेल जो है ना बहुत स्मार्ट क्वेश्चन है ये, ये खेल सिर्फ इतना है कि आपको पता होना चाहिए कि इसमें अप्रोच क्या करना है। हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, एक बार काउंट करेंगे पूरा, और राइट्स मान लो यहां बोला गया होता पच्चीसवां, क्या बोला गया पच्चीसवां, तो क्या सच में हम रिवर्स करके फिर सोचते हैं ऐसा कि रिवर्स भी नहीं करना है। काउंट करो बत्तीस, मालूम चल गया कि भाई ये सत्रह पे हमें रिवर्स करना है, ठीक है भाई सत्रह के बाद रिवर्स करना है तो हमारे पास हम पंद्रह हमारे पास डिजिट रिवर्स करना है। पूछा गया पच्चीसवां क्या होगा, तो हमने कहा भाई पच्चीसवां का मतलब है सत्रह के बाद कितना करोगे, पंद्रह रिवर्स किया गया है, तो हमने कहा सत्रह के बाद कितना ऐड करोगे, तो हमने कहा भाई आठ, तो आठ काउंट करोगे तो डायरेक्टली नाइन, और नाइन के बाद हो गया three, three is the correct answer in that case. So this is how we need to approach the question. सवाल नंबर दस करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे और हम लोग दस के बाद अपने स्कोर जरूर बताइएगा आप लोग, ठीक है ठीक है, जल्दी से क्विक। ये सवाल मुझे लगता है कि स्मार्ट, आप पिछले सवाल का अगर थोड़ा रेफरेंस ले लेंगे तो इस सवाल को सॉल्व करने में पांच सेकंड लगना चाहिए, फाइव सेकंड्स। मतलब पढ़ने में इतना वक्त लगेगा और क्लिक करने में उतना ही, मतलब प्रोसेस करने में पढ़ने के साथ प्रोसेस होना चाहिए। If all the numbers which comes at the odd position of the from the left end are dropped from the series then how many numbers will be left. बत्तीस थे ऑड, हमने ऑड पोजीशन वाले को अगर हटा रहे हैं तो सोलह बचेंगे, सोलह is the correct answer, option number D is the correct answer. आप बोलेंगे क्या किया मास्टर, पागल हो गया, ऐसा सोच रहे होंगे आप। मैं समझाता हूँ कि मैटर क्या है सवाल में, एकदम स्थिरता समझाता हूँ। मैटर सिर्फ इतना सा है कि हमारे पास अभी पिछले सवाल के सॉल्व करते समय हमने ये ऑब्जर्व कर लिया कि वहां पे बत्तीस थे, बिकॉज हमने पिछले सवाल में ये डिमांड किया था कि you need to count the numbers of digits there. Number of digits count कर लिया हमने, वहां पे सोलह प्राप्त हुए। तो इस सवाल में फिर से काउंटिंग थोड़ी करेंगे, यहाँ बढ़ थोड़ी गए, वही सीरीज हमारे पास है। बोला अगर हर एक ऑड पोजीशन पे आने वाले लेटर्स डिजिट्स को हम इग्नोर करते हैं, मतलब कि ऑड पोजीशन मतलब वन थ्री फाइव सेवन ऐसे ऐसे करते हैं हम इग्नोर कर रहे हैं सबको। बत्तीस हमें मालूम है और थर्टी वन हमारे पास लास्ट ऑड पोजीशन आने वाला है, राइट। तो हमारे पास ये कितने हो जाएंगे भाई, बत्तीस का सीधा आधा हटा दीजिए, कितना बचेगा, सोलह बचेगा। उत्तर हो गया सोलह। Option number D is the correct answer. So you need to be smart, the reaction should be not very simple, reaction reaction should be smart, तब जाके आउटपुट निकलता है परीक्षा में। आप तब जीतते हैं, एक्यूरेसी के साथ चलते हैं। बात समझ में आ रही है? सोचो एक्सप्लेनेशन कितना इंपॉर्टेंट है। एक्सप्लेनेशन करते करते हम कहाँ तक पहुंच जाते हैं। और अभी सिर्फ दस सवाल हुआ है, मैं थर्टी सोच के आया था, थर्टी सवाल करेंगे, कहाँ हो पाएगा थर्टी। एनीवेज, मेरे साथ एक मैम यहाँ पे दिख रही है। मैम एक बार आइए, मैं चाहता हूँ कि आपसे बात कीजिए, आपसे बात हो नहीं पाती वैसे ज़्यादा। तो आ, क्या नाम है मैम आपका, बच्चों को बताइए, मतलब मुझे तो पता है। <laughs> सो हमारे साथ किंजल मैम है और ये किंजल मैम क्या पढ़ाती हैं, वो पढ़ाती हैं जो मुझे नहीं आता है, इंग्लिश। मतलब इंग्लिश मुझे मतलब लिटरली नहीं आता ढंग से, आपको पता ही होगा, I don't know English ढंग से, मुझे नहीं आता ना इंग्लिश। <laughs> तो मुझे इंग्लिश ढंग से नहीं आया करता है। तो मैं मैम से सीखता हूँ थोड़ा बहुत, उदीशा मैम से सीखता रहता हूँ, मैम से सीखता रहता हूँ, because ma'am कहाँ पढ़ाती हैं पता है, किसके लिए पढ़ाती हैं और कितने लोग, मुझे लगता है मैम जान, मैम को जानते भी होंगे लोग, because ma'am English पढ़ाती हैं और कहाँ पढ़ाती हैं तो रेगुलेटरी बॉडी से पढ़ाती हैं। मतलब ये ma'am R B I grade B, SEBI, NABARD, ऐसे खतरनाक एग्जाम्स पढ़ाते हो आप।
SEBI सिडबी हाँ सर।
हमारे स्टूडेंट को पढ़ाओ थोड़ा सा।
बच्चे के मैम लिख रहे हैं।
<laughs> लिख रहे हैं ना, तो मैम बहुत सारे बच्चे जानते हैं आपको ऑलरेडी। तो मतलब ये जो रेगुलेटरी बॉडीज पढ़ाने का आपने चस्का लगा रखा है कि आप सिर्फ नाबार्ड को पढ़ाओगे, आप सेबी को पढ़ाओगे, ये बताओ कि वहाँ की अंग्रेजी हम लोग जो है, जैसे हम तो भाई बैंक एग्जाम से भी नीचे जानते हैं अंग्रेजी को, हम तो देखिए भोजपुरी में बात करने लगते हैं कभी कभी, इतना कमज़ोर है मेरा इंग्लिश।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म, हाँ।
तो अगर हमारे से इंसान अगर सेबी का एग्जाम देगा तो उसे कितना टफ लगेगा सवाल?
हाँ।
हाँ
Hello everyone, allow me to reintroduce myself. I am Kinjal and uh, thank you sir.
Welcome.
तो uh, देखिए, रेगुलेटरी बॉडीज़ के जो एग्ज़ाम होते हैं उसका जो इंग्लिश होता है बहुत कुछ तो सिमिलर ही होता है। आप एक एक आप बेसिक आइडिया समझिए, जैसे आपके यहाँ जो मैच these वगैरह आते हैं ये कभी कभी मेंस में ही आते हैं, प्री में नहीं आते।
हम्म हम्म ठीक,
और अगर प्री में आते हैं तो अ, उस लेवल के नहीं आ पाते, अक्सर ये आरबीआई में आ जाता है।
अच्छा।
दूसरी चीज़, आरबीआई बहुत ज़्यादा फोकस करता है on reading and writing of a candidate.
हम्म
पिछले बार दो आरसी आया था, जैसे अक्सर प्री के बैंक के एग्जाम में एक ही आरसी आता है, तो पिछले बार दो आरसी आ गया था।
हम्म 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 तो आप डरा रही है क्या हम लोग को?
क्वेश्चन नौ ही। नहीं नहीं, मैं डरा नहीं रही हूँ, मैं बस डिफरेंस बता रही हूँ कि आ, देखिए उतना भी डिफिकल्ट नहीं होता है, थोड़ी मेहनत करने से आराम से निकल जाता है। और इंग्लिश तो it it's देखो इंग्लिश में एक और चीज़ है बहुत अच्छी जो किसी और सब्जेक्ट में नहीं है कि आ, बहुत स्टैटिक सब्जेक्ट है।
या हम्म
आप आराम से अभी से प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि आपके पेपर में क्या क्या आएगा, कौन से पैटर्न के क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि लिमिटेड है और स्टैटिक है।
हम्म या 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 देखिए हम लोग क्या है कि हम लोग जो है इतना अंग्रेजी जानते नहीं है। <laughs> और मेरे मन में एक सवाल आया कि अंग्रेजी पढ़ाने वाली मैडम ही लोग क्यों होती है, मतलब ऐसे कुछ <laughs>
ऐसा नहीं है सर, सर भी पढ़ाते हैं भाई।
मतलब अमूमन देखा हूँ कि मैडम लोग ही अंग्रेजी, मतलब ऐसे भी लौंडों के अंग्रेजी बहुत तंग होते हैं मैम, पूछिए ना भाई लड़कों से, इसमें भी लड़कियाँ बहुत सारी होंगी एकदम धड़ाफेल अंग्रेजी बोलती होंगी, लड़के बेचारे हाँ ठीक है या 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 करके मैनेज करते होंगे।
हाँ। हाँ।
जॉर्डन शुक्ला से पूछिए कभी, जॉर्डन शुक्ला भी बेचारे या या करके मैनेज कर रहे हैं, हम लोग मतलब मैनेज कर लेते हैं बस कैसे भी।
पर सर की तो इंग्लिश बहुत ही अच्छी है सर।
अरे क्या बात कर रहे हो मैडम।
अरे नहीं नहीं, मैं, मैं अपने यहाँ बच्चों को बताती हूँ कि, अ, I sit beside Saurabh sir and he guides me a lot, ऐसा मैं अपने यहाँ बच्चों को बताती हूँ।
हाँ हाँ अच्छा,
तो मुझे ऐसा लगता है आपकी भी इंग्लिश अच्छी है।
नहीं मैनेज करने वाली है बस, ठीक है।
हाँ सर, आप, अ, वो पूछिए, वो बताइए ना, वो हे किंजल ऐसे बोलिए एक बार।
हाँ हम्म अच्छा अच्छा
सर, अ, सर अगर कभी आपसे रियल में मिलेंगे, रियल लाइफ में, और अगर वो आपसे बात करना चाहते हैं तो वो आपका नाम जो है ब्रिटिश एंग्लिश लैंग्वेज में बात करेंगे, वो ब्रिटिश तरीके से आपका नाम बोलेंगे, बिल्कुल हिंदी जैसे ये हिंदी नाम है रागिनी, तो इसको रागिनी ऐसे बोलेंगे।
हाँ हाँ हे रागिनी।
हाँ हाँ ऐसे बोलेंगे।
तो मतलब मैं मैनेज कर रहा हूँ, देख रहा हूँ, मतलब इतना छुपाता हूँ मैं कि इंग्लिश मेरी इतनी खराब है कि मैं ऐसे मैनेज करता हूँ लैंग्वेज वो मतलब एक्सेंट चेंज करके।
हाँ
Thank you so much ma'am. कभी कभी बस ऐसे ही हमारे यहाँ आया कीजिए और हमारे रेगुलेटरी वाले चैनल से थोड़ा सा जगह निक-, समय निकालिए, थोड़ा हमारे बच्चों को भी गाइड कीजिए ऐसे हाई फाई अंग्रेजी सीखना, मतलब बिकॉज हमारे स्टूडेंट्स के बड़े परेशानी होती है इंग्लिश में, बिकॉज अभी तो आरआरबी का एग्जामिनेशन, लेकिन आरआरबी के मेंस में इंग्लिश आने वाला है, उसके बाद IBPS PO मेंस है, मतलब IBPS PO प्रीलिम्स है, एसबीआई का एग्जामिनेशन है दोनों, आईबीपीएस का एग्जाम दोनों है, बाकी और भी परीक्षाएँ हैं, कैसे होगा इनका बंटाधार?
thank you sir. Sure sure sure. हाँ ऐसे अगर आपको ऐसा गाइडेंस चाहिए तो आप सारे बता भी सकते हैं ये बात को।
हम्म, अच्छा तुम अपने क्वेरीज रखो जरा इस वीडियो कमेंट बॉक्स में, अभी नहीं चैट बॉक्स में नहीं, तुम खत्म हो जाएगा, पढ़ते हैं आज क्या क्या समस्या है।
हाँ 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 thank you sir.
ठीक है ma'am, thank you so much, okay. ठीक है, तो कुल मिला के अंग्रेजी जो है, तुम लोग तो अलग ही मजे में हो, तुम लोग तो अलग ही मजे में हो भाई। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं प्लीज। और अभी मेरे पास सात मिनट हैं, क्या अगले पांच सवाल को रौंद दिया जाए? अगले पांच सवाल को रफ्तार में एकदम। और अगले पांच सवाल बढ़ने से पहले एक काम और कर दो, लाइव और लाइक की संख्या बराबर कर दो, लाइव और लाइक की संख्या बराबर करो, आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर ग्यारह, रफ्तार में एकदम रैपिड फायर राउंड की तरह चलेंगे अपन। सवाल नंबर ग्यारह आपके स्क्रीन पे ये रहा, इसका हिंदी लैंग्वेज ये रहा और टाइमर ये रहा, ट्राई आउट। इसमें लेटर्स भी हैं और डिजिट भी हैं, ट्राई आउट प्लीज।
<clears throat> चले ऑप्शन नंबर जो ई है आपका नन है यहां पर, ऑप्शन नंबर ई नन है जो नहीं विजिबल है आपको, मैं बताता हूं। How many such numbers are there, इसमें नंबर्स के टारगेट किया गया और each of which is immediately preceded by एक कॉन्सोनेंट, पहले कॉन्सोनेंट चाहिए और बाद में क्या चाहिए अपने को, वॉवेल चाहिए। ओके, बहुत बड़ा डिमांड है, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, अटैक किस पे करेंगे, हम लोग नंबर्स पे ही करेंगे, बिकॉज नंबर्स हमारे पास इधर वॉवेल है इधर कॉन्सोनेंट है, तो नंबर उसके बाद वॉवेल ढूंढेंगे। नंबर के बाद क्या ढूंढेंगे, वॉवेल, कॉन्सोनेंट नहीं ढूंढेंगे पहले, बिकॉज वॉवेल को की संख्या कम होती है, इसको विजुअलाइज करना थोड़ा ईजी है। Let's find out this thing. Number के बाद वॉवेल है क्या, नंबर के बाद नंबर के बाद वॉवेल है क्या, नंबर के बाद नंबर के बाद वॉवेल है क्या, यस, लेकिन उससे पहले कॉन्सोनेंट नहीं है। नंबर के बाद वॉवेल, नंबर के बाद वॉवेल नहीं है, बे कहीं नहीं है, उत्तर is none, that means option number E, none is the correct answer, none, option number E जो आपको विजिबल नहीं है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर बारह आपकी स्क्रीन पे है और ये रहा आपका टाइमर, जल्दी से प्लीज। वॉवेल से नहीं करना, जब नंबर और नंबर और लेटर हो तो नंबर पे किया करो, बिकॉज नंबर की संख्या उसमें कम होती है, ध्यान रखना ये बात को, ये अप्रोच बहुत मैटर करता है, नंबर्स की संख्या कम होती है, ठीक है। How many such consonants are there in, in the above arrangement, each of which is immediately preceded by number, that means and followed by consonant. That means हम क्या करने वाले हैं, हम नंबर पे अटैक करेंगे। नंबर के बाद दो लगातार कॉन्सोनेंट चाहिए अपने को, नंबर के बाद दो लगातार कॉन्सोनेंट, नंबर के बाद दो लगातार कॉन्सोनेंट एक, नंबर के बाद दो लगातार कॉन्सोनेंट नहीं, नंबर के बाद दो लगातार कॉन्सोनेंट नहीं, दो, नंबर के बाद दो लगातार कॉन्सोनेंट तीन, यहाँ पे सिक्स के बाद टी और यहाँ पे हमारे पास जी है, three, three is the correct answer. Option number three कहाँ पे है, थ्री हमारे पास, अरे थ्री हमारे पास है भाई, option number B is the correct answer, two नहीं। आप देखिए वहां पर सिक्स के बाद टी और जी हमारे पास है, दैट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। जो बच्चे टू काउंट कर रहे हैं ध्यान रखिएगा, three is the correct answer, ठीक है ना, क्लियर है, आगे बढ़े, क्लियर। सवाल नंबर तेरह आपकी स्क्रीन पे, टाइमर ऑन है, जल्दी से क्विक, ठीक है। Sixth right, nineteenth right, direction is different, जोड़ने का है अपने को, इसमें घटाने का क्या करने का, घटाने का भी डायरेक्शन सेम हमारे पास है, डायरेक्शन हमारे पास क्या है, सेम है यहाँ पर, सिक्स हमारे पास नाइनटीन यहाँ पर काउंट करेंगे, थर्टीन काउंट करना है राइट हैंड साइड से of course, and right hand side thirteen का मतलब हो गया हम काउंट करेंगे वहां से तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, जो हमारे पास वी है वही है। विच द फॉलोइंग इज, कुछ भी नहीं बोला इसमें, लेटर है, क्या चाहिए अपने को, option number C is the correct answer, ठीक है ना। हमने थर्टीन बोला ना काउंट करने को राइट साइड से, अपन क्या कर रहे हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी काउंट कर लेंगे, मार्क कर लेंगे option number V, sorry C that is V, ठीक है ना, क्लियर है।
तेरहवां सवाल पूछे आप।
हाँ यार बड़ा टाइम लग रहा है आज, मतलब बहुत रफ्तार एक्सप्लेन ज़्यादा कर दे रहे हैं हम, मेरा आदत बहुत ख़राब है एक्चुअली में,
एक्सप्लेन ज्यादा कर दे रहे हैं क्या? यही मिस्टेक। हम्म।
हम बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने लगते हैं, हम भी सोचते हैं तीस सवाल हम करना था यार, पंद्रह भी नहीं हो पाया है। <laughs> मेरी सबसे बड़ी खामी यही कि बहुत ज़्यादा, लेकिन खामी है कि बुराई अच्छाई है समझ में नहीं आ रहा है।
चलिए कोई बात नहीं।
नहीं समझ ना
अरे दुष्ट इंसान बता रहे दांत तोड़ देंगे अभी, इधर आओ पहले तुम। इस जी को कैसे छोड़ दे रहे हो बे?
बाहर हो गया ना वो।
अरे बाहर हो गया तुम, पांच पांच बार बोल चुके हैं इन लोगों से यार कि जी भी काउंट करो तो स्लिप हो जाता है कई बार। हम क्या करें इसमें, छिटा गया बेचारा, अलग हो गया है।
नीले में फोकस
पिछले सवाल का भी उत्तर लोग गलत दिए हैं। जी यहां पर है भाई, काउंट यहां से करोगे। हमने क्या किया, बारह काउंट किया। दिमाग देखना आप, चार चार आठ चार तीन बारह। हमने क्यों काउंट किया? बिकॉज तेरहवां काउंट, तेरहवां हमने वहां काउंट कर लिया है,
चलो।
ठीक है ना। अरे वो उधर स्लिप कर गया भाई, ये सीरीज जो है ना वहां है, एंड से ना वो छटक के इधर आ गया है। दैट इज द पॉइंट. मैं कितने बार बता चुका हूं यार, मजाक चल रहा है तब से। क्यों पिछले सवाल में यही गलती क्यों तुम लोग यार, वो जो बोलते हो उसको सुना करो ना। अब मैं जा रहा हूं यार, बहुत सवाल मैं करा रहा हूं करा रहा हूं, खत्म ही नहीं हो रहा यार। और जल्दी जल्दी क्यों नहीं होता है, तुम जल्दी क्यों नहीं करते हो सवाल? तो जॉर्डन बाबा जल्दी जल्दी आ जाता है मेरे क्लास में, हद हो गया यार।
नहीं सर, कैसी बात कर रहे हैं आप?
ठीक है मैं जा रहा हूँ, चलो बाकी देखेंगे कल। ठीक है,
कल बड़ी क्लास होने वाली।
कल बड़ी क्लास है भाई, और परसों भी ज़्यादा बहुत बड़ी क्लास है।
हाँ। परसों भी है, कल मतलब अगला दो दिन भैया सब लोग पैक हो जाओ एकदम बड़े स्तर पे।
<clears throat> देखो भाई बता रहा हूँ बहुत ईमानदारी से, सात जून
शाम सात बजे।
और सेवन पी एम एकदम तैयार है ना, मतलब कल बड़े स्तर पे आना है और बहुत अच्छे से नाश्ता पानी करके आना, मजा आने वाला है। और आठ जून
आठ जून शाम सात।
शाम सात से नौ, इस टाइम में बिल्कुल एक्टिव रहना, seven P M to nine P M, दो दिन खास तौर पे। वैसे आप डेली एक्टिव रहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अगर किसी मैंने इस किसी बच्चे का इस सात और आठ जून को कुछ प्लानिंग भी हो तो मैनेज कर लेना, बड़े स्तर पे खेलना है कुछ बहुत,
अगला दो दिन बहुत खतरनाक के कुछ चीजें आपके लिए होने वाली, तो सब लोग तैयार रहो।
हाँ
और दोनों दिन आप मतलब जुड़ एग्जैक्टली, आप मतलब खुद आप अच्छा महसूस करेंगे।
<clears throat> बहुत प्रीसियस चीजें हैं, करेंगे।
सात से नौ आप जब जुड़ेंगे तो आपको काफ़ी बेहतर महसूस होगा, राहत महसूस होगी। तो जुड़ना है सात सात जून सात बजे और आठ जून सात बजे, ठीक है जी।
ठीक है,
चलिए मिलते हैं मैथ की क्लास में भाई, सब लोग तैयार हो जाओ एकदम।
okay, signing off, thank you so much, bye, take care, well blessings. और प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिएगा। अब यहाँ से जंप कीजिएगा तो क्वांट सेशन में पहुँचिएगा। मैथ्स भी पढ़ना है, reasoning भी पढ़ना है, दोनों पढ़ना है, तभी जाके।